हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब? अलाकि आपने कभी मेरे मस्तक पे तिलक नहीं देखा होगा और ये तिलक है मागोमती उद्गम स्थल का आज मैं मागोमती स्थल पे घूमने आया हूँ और देखिए यहाँ पर तालाप शरोवर में जो है बहुत सारे बतक हैं और ये आप मेरे हाथ में परशाद और देख रहे हैं और मैं ये परशाद जो है अभी इन बतक को खिलाने वाला हूँ और देखिए कि इतने प्यार से ये लोग इस परशाद को खाते हैं ये लोग कौन खाया का बताओ खा के दिखाओ आओ तुम भी खाओ ये लो ये लो ये लो ये लो और खाओ और दूं और दूं और दूं अभी और भी ए तुम्हारी लिला है हूँ अधिशाद को खाओ और खिलाता हूँ और है बहुत सारा है ये लो ये लो येलो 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 तो बारीया कभी मन को संतुष्टी चाहिए हो तो माता गोमती उद्गमस्थल पे आओ और इन बतकों खो जो है ऐसे प्रशाद खिलाओ आपके मन को बहुत आनंद प्राप्त होगा ये मैं गारंटी ले रहा हूँ ठीक है और ये लो कितना अच्छा लगता है इन बेजुबान जीवों से प्यार करना और इने प्रशाद खिलाना अपने आप में परमात्मा का रूप सरूप है और जब हम इन से ऐसे लोग मतलब बेजुबानों से प्यार करते हैं तो परमात्मा हम से बहुत खुश रहते हैं और वो अपनी कर्पा हम पे और ज़्यादा बनाए रखते हैं क्योंकि शुर्णी हम बोलने वालों की तो वहां सा समझ जाते हैं, लेकिन ये बोल नहीं सकते, इनकी भाबनाओं को हमें ही समझना होता है, यह लोग खाओ, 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 खालिया, खालिया, खालिया,